हेलो एवरीवन, आज है 16 जून और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के बारे में। देखिए 67 68 रुपीस के आसपास शेयर ट्रेड कर रहा है। सरकार की एक अनाउंसमेंट और वही हालत खराब हो गई पूरे मेटल सेक्टर की, और स्टील और स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया को भी बहुत बड़ा नुकसान हुआ। यहाँ पर वीडियो में डिस्कस करेंगे सरकार के गेम के बारे में और राकेश जी के गेम के बारे में भी। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो आज यहाँ पर तकरीबन 4% की गिरावट है SAIL में। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो एक महीने में 20% की गिरावट है। इससे पहले 71 रुपीज़ तक गया था, लेकिन दोबारा बाउंस बैक दिखा दिया इसने, लेकिन अब लगातार टूट रहा है और बाजार में भी प्रेशर बना रहा है। एक साल में अगर देखें तो जिस प्राइस पर अभी शेयर ट्रेड कर रहा है वो पिछले एक साल का सबसे लोवेस्ट प्राइस है और 50% तक कह सकते हैं कि टूट चुका है। उससे ज़्यादा ही टूटा है क्योंकि एक सौ पैंतालीस रुपये से अब ये 67 रुपीज़ के करीब पहुंच चुका है। और 5 साल में देखें तो अभी भी 20% का ग्रोथ ज़रूर है। तेज़ी बनी थी यहाँ पर आप देखो दो हज़ार अठारह, दो हज़ार सत्रह से लेकर अठारह जो ये जो 3-4 महीने का पीरियड था वहाँ पे शायद डबल हो गया था ऑलमोस्ट, लेकिन उसके बाद 18 से लेकर देखा जाए तो सिर्फ और सिर्फ गिरावट ही आई 19 तक, फिर तेज़ी भी आई, फिर कोविड की वजह से ऐसी गिरावट आई कि शेयर 20 रुपए तक चला गया। लेकिन उसके बाद बड़ी रफ्तार हमने देखी और इन रफ्तारों में हमने राकेश झुनझुनवाला जी की तरफ से बड़ी खरीदारी भी देखी। राकेश जी ने काफ़ी बड़ी खरीदारी करी थी इस दौरान, लेकिन अगर पिछले 3-4 क्वार्टर में अगर देखें तो राकेश जी लगातार यहाँ पर बिकवाली कर रहे हैं, लगातार बिकवाली कर रहे हैं। सबसे पहले उनके शेयर होल्डिंग पैटर्न पर अगर मैं आपको ले चलूं तो राकेश जी का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है SAIL को लेकर वो कुछ इस तरीके से है कि SAIL में राकेश जी की होल्डिंग तकरीबन, अ, यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो SAIL में उनकी जो होल्डिंग थी पहले 1.40% के आसपास थी, बाद में इन्होंने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया 1.80% तक लेकर गए ये 1.80% तक। और ये कब का दौर था? ये था सितंबर 21 का, 2021 का क्वार्टर। लेकिन दिसंबर में वही 1.80% की होल्डिंग एक ही झटके में बेच के 1.10 पर लेकर आए और अभी ये होल्डिंग मार्च में देखें तो 1% से भी कम है। यहाँ पर आप चीज़ें आप यहाँ पर बेटर अंडरस्टैंडिंग अगर आप यहाँ पर देखो तो during the January and March quarter उनकी जो होल्डिंग है वो 1% से भी कम है। और यहाँ पर आप देखिए किस तरीके से होल्डिंग को कट डाउन किया, ठीक है। Rakesh Jhunjhunwala has cut down his stake in company from 1.76%, जो कुल मिला के शेयर जो थे 7.25 करोड़ के आसपास के थे, मतलब 7 करोड़ 25 लाख आसपास अब मान के चलो, ठीक है। तो उन्होंने कम करके 1.09% पर लेकर आ गए दिसंबर में। मतलब सितंबर में जो उनकी होल्डिंग थी वो सेवन पॉइंट ट्वेंटी, सॉरी, 1.76% थी, दिसंबर में वो घट के हो गई 1.09%, ठीक है। अब यहाँ पर हुआ क्या उसके बाद, दिसंबर के बाद, However, Rakesh Jhunjhunwala's name didn't appear in the list released by the company for January and March quarter as per the latest filing.
अब देखो जो लेटेस्ट कंपनी ने फाइलिंग करी, मतलब SAIL ने जो फाइलिंग करी है उसमें राकेश जी का नाम नहीं था। अब क्यों नहीं था? क्योंकि company does not need to report the name of the share holder less than one percent stake. मतलब लगातार राकेश जी ने बिकवाली करी है, 1.76% की हिस्सेदारी 1.09% पर आ गई और लेटेस्ट जो होल्डिंग है वो इससे भी 1% से भी कम है, क्योंकि 1% से ज़्यादा अगर होती तो कंपनी उनके नाम को डिस्क्लोज करती, लेकिन अगर कंपनी उन नामों को नहीं बताती है जिनकी होल्डिंग 1% से भी कम होती है। तो यहाँ पर कह सकते हो कि SAIL में पिछले तीन क्वार्टर से राकेश जी बिकवाली कर रहे हैं और शेयर प्राइस भी अगर आप देखो तो पिछले तीन क्वार्टर से इस शेयर प्राइस में लगातार आपको गिरावट ही देखने को मिल रही है SAIL में। SAIL को लेकर देखा जाए तो भाई साहब लार्ज कैप शेयर है, 29,300 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम देखें तो तीन करोड़ पच्चीस लाख के आसपास के वॉल्यूम है, बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो रहे हैं। प्रमोटर के पास 65% की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है? सरकार है, यहाँ पर सरकारी कंपनी है ये। और यहाँ पर 4.58% एफ आई के पास है, 3.67 म्यूचुअल फंड, 6.39 इंश्योरेंस कंपनी के पास है। प्रमोटर का एक भी शेयर गिरवी नहीं है, बहुत अच्छी बात है। ये डिविडेंड भी इन्होंने अनाउंस किया है, ढाई रुपए पर शेयर का डिविडेंड। और मार्च इनकी एक्स डेट थी मार्च महीने में, तो अब तक सबको डिविडेंड मिल भी चुका होगा जिनके पास SAIL का शेयर हुआ करता था। SAIL को लेकर अगर एक और बड़ी चीज़ जिसने शेयर को तोड़ने का काम किया, और जब ये खबर आई थी मैंने वीडियो बनाकर आपको अपडेट भी किया था, और खबर ये थी कि गवर्नमेंट ने इनको बड़ा झटका दे दिया। यहाँ पर क्या किया कि कॉलिंग एक्सपोर्ट ड्यूटी यहाँ पर बढ़ा दी, जिसकी वजह से पूरा सेक्टर नेगेटिव में चला गया। पहले क्या था कि जीरो था ड्यूटी, अब इन्होंने बढ़ा के 15% कर दिया। यहाँ पर आप देखो, most of the export of steel and stainless steel will attract 15% export duty now. We will see these as extremely negative development for the steel sector and the expect broad based multiple derating. We down, we downgrade steel stainless equities under the coverage of either. देखो यहाँ पर इस कंपनियों के लिए अच्छा क्यों नहीं, क्योंकि देखो इनके ऑर्डर्स ऑलरेडी परचेज हो चुके थे, ठीक है, यहाँ पर। और जब ये एक्सपोर्ट ड्यूटी लगा दी इन पर, ठीक है, एक्सपोर्ट ड्यूटी यहाँ पर जो लगा दी एक्सपोर्ट ड्यूटी, तो जाहिर सी बात है जिसकी वजह से कहीं ना कहीं कंपनियों को वो पे करना पड़ेगा एक्स्ट्रा अमाउंट जो उन्होंने सोचा भी नहीं था। तो ये कहीं ना कहीं नेगेटिव रहा है। और जब ये खबर आई थी मैंने पहले भी कहा था कि देखो भैया गिरावट आने वाली है मेटल में, तो अभी तो मत ही खरीदना। SAIL को लेकर अगर हम देखें तो ये लगातार टूट रहा है, सपोर्ट अभी कहाँ पर बनता हुआ नजर नहीं आ रहा है, कहीं पर ऐसा नहीं लग रहा है कि अच्छा यहाँ पर सपोर्ट बन सकता है, सपोर्ट बन सकता है, वो अभी तक नजर नहीं आ रहा है। लेकिन मुझे लगता है कि शायद 55 से 60 रुपए के बीच में एक सपोर्ट बनना चाहिए, और अगर वो बनेगा तो मेरे हिसाब से अच्छी चीज़ हो सकती है। लेकिन अगेन अभी डाउन ट्रेड, ये जो शेयर है ये डाउनवर्ड्स में है, तो कहाँ रुकेगा ये कहना मुश्किल है, लेकिन 55 से 60 का जो रेंज है वहाँ पर मौके आपको मिल सकते हैं बाइंग के। SAIL को लेकर अगर हम देखने की कोशिश करें स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया, तो सिर्फ 6% लोग कह रहे हैं कि बेचो, क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा टूट चुका है। अब यहाँ से खरीदारी के मौके ज़रूर है, लेकिन थोड़ा और नीचे की लेवल पर खरीदारी के वो मौके नजर आते हैं। कंपनी के रेवेन्यू में बढ़िया उछाल है भाई साहब, देखो 70,000 करोड़ से भी कम के रेवेन्यू 1,03,000 करोड़ से भी ज़्यादा पहुंच चुके हैं, तो ये बहुत बड़ा जंप है। लेकिन अब चैलेंजेस ये भी होगा कि इस रेवेन्यू को इनको मेंटेन करना पड़ेगा। प्रॉफिट की भी जहां तक बात है भैया, इन्होंने धमाका किया है। 2020 में 1926 करोड़ का प्रॉफिट, 21 में 3680, 22 में 11,825 करोड़। तो ये बड़े बड़े प्रॉफिट कंपनी कर रही है और ये बहुत बड़ी बात है, पॉजिटिव चीज़ है। 2.39 का पी सस्ता है भाई साहब, सेक्टर पी 11 का है। 52% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो, खरीदारी करने का सही मौका भी कुछ ओवरबोर्ड जोन में नहीं, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा। अच्छी खासी प्रमोटर होल्डिंग भी देखने को मिल रही है, लेकिन जैसे कि मैंने पहले भी कहा, डेफिनेटली मार्केट की कंडीशन उतनी अच्छी अभी के वक्त में देखने को नहीं मिल रही है। अच्छी अच्छी दिग्गज कंपनियां टूट रही है, तो ऐसे हालत में स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के शेयर में गिरावट आना कोई बड़ी बात नहीं है। तो अभी के लिए इतना ही कहूँगा कि थोड़ा सा इंतज़ार करो, अगर खरीदारी करनी है तो 55 से 60 रुपए का रेंज इनिशियल इन्वेस्टमेंट के लिए सही रह सकता है, और अगर उसके बाद फर्दर गिरावट आती है तो 50 रुपए के नीचे का लेवल खरीदारी के लिए एवरेज के लिए बेहतर हो सकता है, लेकिन मैं उम्मीद करूंगा कि उससे नीचे ना ही जाए। तो अभी के लिए स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया खरीदारी करिए, बने रहो। फ्रेश बाइंग करना चाहते हो, मतलब खरीदारी करिए तो बने रह सकते हो। जहां तक बात है फ्रेश बाइंग की, तो शायद 55 से 60 के रेंज का इंतजार करना चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा, पसंद आया हो तो लाइक कर, शेयर कर, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज सब्सक्राइब करें। और स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.